बाज़ार में मिलने वाली महंगी रेसिपी आप घर में बना सकते हैं बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम कीमत में। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है एक नॉन स्टिक कढ़ाई का। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच बटर। बटर की जगह आप तेल का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ फ्लेम को हमने मीडियम कर रखा है। बटर जब मेल्ट हो जाएगा तो हम ऐड करेंगे इसमें कुछ हरा सब्जी। तो देखिए यहाँ बटर मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक शिमला मिर्च, जिसे कि हमने लंबाई में कट कर लिया है। आप इसे एक से दो इंच लंबाई में कट करके डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज का प्याज, जिसे कि हमने स्क्वायर शेप में कट कर लिया है और इसके स्लाइस को अलग-अलग कर लिया है। इन दोनों को हमें दो मिनट के लिए सौटे करना है। हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है, बस हल्का सा इन सभी का कच्चापन निकल जाए उतना ही फ्राई करना है। तो दो मिनट हो चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्न। तो यहाँ मैंने स्वीट कॉर्न का यूज किया है। इसे भी हम मिक्स कर लेंगे इसमें और दो मिनट के लिए और इसे सौटे करेंगे। बस इससे कच्चापन निकल जाए और ये खाने में टेस्टी लगता है जब इस तरह से फ्राई करके आप बनाते हैं तो। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। टोटल इसे पकने में पाँच मिनट लगेगा और पाँच मिनट में ये रेडी हो जाता है। इसका कलर भी देखिए अभी चेंज हो गया है। अब हम इन सब्जियों को एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल। आप तेल या बटर का यूज कर सकते हैं। यहाँ मैंने आधा चम्मच तेल का यूज किया है और इसमें हम डाल देंगे पनीर के स्लाइस को। तो यहाँ मैंने लंबाई में पनीर को कट कर लिया है और उसके बाद इसे हम दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। बस दोनों साइड से हमें उलट पलट के इसे हल्का सा फ्राई करना है। यहाँ मैंने सारे पनीर को डाल दिया है। इसे दोनों साइड से पलट लेंगे। यहाँ जो है पनीर भी रेडी हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ हमने एक बोल लिया है, उसमें डाल देंगे दो चम्मच टमाटो केचप और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच शेजवान चटनी। इन दोनों को मिक्स करेंगे। इन दोनों को जब मिक्स करके हम यूज करते हैं तो इस रेसिपी में इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ देखिए मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है। इसे रखेंगे साइड में और आगे का तैयारी करेंगे।
तो हमने फिर से नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज किया है। इसको हम कवर करेंगे और इसे हम प्रीहीट करेंगे पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है और पाँच मिनट के लिए प्रीहीट होने देंगे। यहाँ मैंने यूज किया है एक pizza बेस का। ये मार्केट का pizza बेस है, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। यदि आप इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर देखना चाहते हैं तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। मैंने पहले भी यूट्यूब पे pizza sauce और pizza बेस घर में कैसे बनाते हैं उसका वीडियो यूट्यूब पे डाला है, तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ pizza बेस पे हम इसमें अप्लाई करेंगे ये जो सॉस हमने बनाकर रखा था, केचप और शेजवान चटनी का, उसे इसमें डालेंगे और चारों तरफ फैला देंगे इसे। आप इसकी जगह pizza sauce का भी यूज कर सकते हैं, चाहे वो होममेड हो या फिर मार्केट का हो। तो इस तरह से हम इसके ऊपर डालेंगे और चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। बेसिकली आज जो हम रेसिपी बना रहे हैं वो है pizza, क्योंकि बड़े बच्चे सभी जो है इस pizza को बहुत ही खाना पसंद करते हैं और जब आप मार्केट से लाते हैं तो वो बहुत ही कॉस्टली देता है, इसलिए घर पे हम आराम से इस pizza को बना सकते हैं। इसे तो बच्चे भी बना सकते हैं, तो इसलिए हमने बिल्कुल कम समय में और बिल्कुल कम कीमत पे ये बनकर रेडी होता है। तो इस तरह से हमने सॉस को लगा दिया है। उसके बाद हम डाल देंगे इस पे चीज़। तो यहाँ मैंने मोज़रेला चीज़ का यूज किया है। तो यहाँ मैंने चीज़ को डाल दिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे फ्राई किया हुआ सब्जी। तो यहाँ सबसे पहले डाल देंगे हम कॉर्न, उसके बाद शिमला मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस पे सब्जी का यूज कर सकते हैं। तो आज हम कॉर्न pizza, paneer pizza सभी मिक्स करके बना रहे हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप इस तरह से घर में बेस बना लीजिए या बाहर से ले आइए और ये बहुत ही फटाफट बनकर रेडी हो जाता है और बच्चे तो बहुत ही प्यार से इसे खाते हैं। तो यहाँ जो है मैंने सब्जियों को अच्छे से डाल दिया है। इसके ऊपर अब हम डालेंगे पनीर। तो ये जो पनीर के छोटे-छोटे पीसेस मैंने कर लिया है उसे हम डाल देंगे। और इसके ऊपर हमने फिर से चीज़ डाल दिया है। इसके बाद हम इस पे स्प्रिंकल करेंगे चिली फ्लेक्स, उसके बाद pizza ऑरिगेनो।
आप किसी भी ब्रांड का ऑरिगेनो यूज कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने pizza ऑरिगेनो का यूज़ किया है और इसे हम चारों तरफ अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे। तो लीजिए, हमारा pizza जो है रेडी है। अब हम इसे गरम करेंगे। तो इसके लिए हमने कढ़ाई को पहले ही हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया था। अब इस कढ़ाई में हम pizza बेस को डाल देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए कवर करके पकने देंगे। जब आप देखेंगे कि ये जो चीज़ है ना वो मेल्ट हो जाता है, तब उसे आप निकाल लीजिएगा। तो आप इस तरह से जब चेक कीजिएगा तो आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ मैं दो से तीन मिनट के लिए इसे कवर करके रखूँगी। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट के बाद हमारा जो pizza है बिल्कुल रेडी है। नीचे से भी वो बहुत ही क्रंची बना है और ऊपर से भी आप देख सकते हैं चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो है ना बनाना आसान, बच्चे भी इसे बहुत ही आराम से बनाकर खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो आज जो मैंने रेसिपी बनाई, उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसे मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ।
बहुत ही कम समय में बनकर रेडी हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। और ये नीचे से बिल्कुल क्रंची बनता है और ऊपर से आपको चीज़ से भरा हुआ, वेजिटेबल से भरा हुआ। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।